Hello friends, Lattu Arya fashion designer में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ Newborn बेबी के लिए हम shirt किस तरह से बनाते हैं वो आपको लाई हूँ। तो उसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर फैब्रिक बिछा लिया है, fullalane का फैब्रिक मैंने लिया हुआ है, टू फोल्ड में मैंने लिया हुआ है ये। अब सबसे पहले हम यहाँ पर डेढ़ इंच पे मार्क करेंगे और इसको सीधा लाइन में यूँ मिला लेंगे। डेढ़ इंच पे मार्क करना है, रॉन्ग साइड मेरी ऊपर की तरफ को है और राइट साइड मेरी अंदर की तरफ को है। सबसे पहले हमने एक तरफ से डेढ़ इंच लिया और उसको सीधी लाइन में यूं मिला लिया। अब हमने देखिए इस डेढ़ इंच से आगे सारी मार्किंग करनी है। अब यहाँ से देखिए जो डेढ़ इंच है उससे आगे फाइव इंच पे हमने एक मार्क करना है, पर सबसे पहले हम यहाँ पर आधा इंच लेंगे। देखिए आधा इंच नीचे की तरफ को डाउन जाएंगे और इसको स्ट्रेट लाइन में यूं मिला लेंगे। अब इससे नीचे देखिए यहाँ पर फिर से हम फाइव इंच पे एक मार्क करेंगे। तीरा इसका हमने पाँच इंच लेना है जो Newborn बेबी के लिए है, और पाँच इंच ही हमने इसका आर्म होल लेना है। फाइव इंचेस आपको फाइव इंच फाइव इंच का स्क्वायर आपको बना लेना है। यहाँ पर पाँच इंच आपका आपको इसका तीरा लेना है और पाँच इंच आपको इसका आर्म होल लेना है और इसको बॉक्स की शेप हमने दे देनी है। अब यहाँ से आगे हम मैं सिक्स इंच लूँगी। अगर देखिए आपका बेबी हेल्दी नहीं है तो आप साढ़े पाँच भी रख सकते हो, पाँच इंच भी रख सकते हो, उससे कम आपको नहीं रखना है। अब यहाँ से नीचे हम लेंगे लेंथ, तो लेंथ इसकी मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच प्लस एक इंच मैं लूँगी मार्जिन के लिए, तो थर्टीन इंच मैं यहाँ पर ले रही हूँ। अब इसको भी हमने सीधा आ गई हूँ, सीधा लाइन इसको ड्रॉ कर लेनी है। यहाँ से साढ़े छः इंच पे मैं निशान लगाऊंगी, क्योंकि ऊपर मैंने छः इंच लिया है तो साढ़े छः आधा इंच मैं इसको शेप देने के लिए लूँगी। वैसे आप पूरा छः भी ले सकते हो, इसका आ, कुछ नहीं होता, ऐसे शेप की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, बट मैं बेबी गर्ल के लिए बना रही हूँ तो थोड़ी सी शेप मैं यहाँ पर दे रही हूँ। अब बाहर की तरफ हमने आधा इंच या एक इंच मार्जिन रखना है और इसको भी शेप के अकॉर्डिंग मिला लेना है। अब ऊपर हम आर्म होल की शेप देंगे, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है वैसे ही आपको भी देनी है। अब यहाँ से आगे हम गला लेंगे, तो गला हमने दो इंच चौड़ाई में रखना है और दो इंच ही हमने इसकी लंबाई में रखना है। ये फ्रंट का पार्ट है, फ्रंट की कटिंग पहले हो रही है, उसके बाद हमने बैक की कटिंग करनी है। अब इसको देखिए इस तरह से शेप में मिला लेना है। बैक के गले की शेप भी मैं इसी के ऊपर दे रही हूँ, एक इंच हमने बैक के गले की इसी के ऊपर दे देनी है। अब आधा इंच डाउन जाना है और इसको इस तरह से मिला लेना है। ये देखिए ये एक इंच है और दूसरा मेरा दो इंच आगे वाला गला है। तो अब हमने इसको कट कर लेना है।
जैसे हमने शेप दी इसकी वैसे ही हमने इसको कट कर लेना है। यह हमारा फ्रंट का पार्ट कट हो गया है। अब हमने बैक का काटना है। ये देखिए बैक का काटने के लिए सबसे पहले जो हमने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया था उसको हमने अंदर की तरफ को फोल्ड कर लेना है। फिर अब हमने ऑन फोल्ड कपड़े पे इसको रखना है। ध्यान रहे जो आपका बैक का पार्ट होगा वो ऑन फोल्ड पे होना चाहिए, फोल्ड पे होना चाहिए टू लेयर में। अब इसको हमने इस तरह से रखना है फोल्ड वाली तरफ से, और इसको जैसे हमने शेप दी है वैसे ही हमने इसको भी कट कर लेना है। फ्रंट की शेप के अकॉर्डिंग इसको कट कर लेना है। देखिए यहाँ पर हमारा बैक का भी कट हो गया है। अब ऐसे ही हमने इसको रखना है। सबसे पहले हम बैक के गले का निशान लगा लेंगे और अब बैक गले की हम कटिंग कर लेंगे। देखिए इस तरह से के जो कपड़े होते हैं वो Newborn बेबी के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं, बहुत ही रिलैक्स फील करते हैं बच्चे। तो आपको खुद इस तरह से घर में fullalane का फैब्रिक लेकर के इसको बनाना चाहिए। अब देखिए हम फ्रंट का काटेंगे तो फ्रंट का गला काटने के लिए फिर से हमने इसको फोल्ड कर लेना है, जो डेढ़ इंच हमने एक्स्ट्रा कपड़ा रखा हुआ है। फिर हम जो गले की कटिंग है वो करेंगे। आपने इसी तरह से ही गले को काटना है। अब देखिए मैंने यहाँ पर कट कर लिया है। अब देखिए जब हम इसको बाहर की तरफ को खोलेंगे, जो हमारा फ्रंट का पार्ट है। अब हमने इसको बाजू काटने हैं, तो बाजू काटने के लिए हम फोर लेयर में कपड़े को बिछा लेंगे। देखिए फोर लेयर हमारी होनी चाहिए कपड़े की, क्योंकि दो बाजू हमने निकालने हैं। सबसे पहले तो हम आधा इंच ऊपर मार्जिन रखेंगे। अब यहाँ से आगे हमने साढ़े चार इंच पे एक मार्क करना है। ये देखिए साढ़े चार इंच पे मार्क किया। अब नीचे हम इसकी लेंथ लेंगे, तो लेंथ हम रखेंगे यहाँ पर नाइन इंचेस। इसकी नाइन इंच हम लेंथ लगेंगे। इस मार्जिन भी मैंने इसी के अंदर इंक्लूड कर लिया है। अब तीन इंच हम बाजू की मोरी रखेंगे और यहाँ से नीचे हम डाउन आएंगे टू इंचेस। अब इसको हम गोलाई की शेप दे देंगे और इसको हमने नीचे थ्री इंच पे मिला देना है। अब आधा इंच बाहर से मार्जिन रखना है और इसकी हमने कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने बाजू की कटिंग भी कर ली है और फ्रंट और बैक का पार्ट भी हो गया है। अब हम इसकी stitching करेंगे। तो stitching करने के लिए देखिए हमने इस तरह से पहले फ्रंट का पार्ट को रखना है। ये देखिए हमारा फ्रंट का पार्ट है, इसको हम खोलेंगे। ये राइट साइड है हमारी, देखिए अंदर की तरफ को, ये हमारी राइट साइड है। अब हमने इसको देखिए जो पट्टी है हमारी, इसको अंदर की तरफ को रॉन्ग साइड की तरफ को यूं पलटना है और इसको आधा इंच अंदर की तरफ को फोल्ड करना है और इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है।
या हम दोनों दोनों पार्ट हम इसी तरह से करेंगे। रॉन्ग साइड की तरफ को जो डेढ़ इंच की पट्टी है उसको पलटेंगे और इसको आधा इंच अंदर की तरफ को दबाते हुए इसको सिलाई लगा लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर तुरपाई भी कर सकते हो, अगर आप सिलाई नहीं लगाना चाहते तो आप कच्ची सिलाई लगाइए, फिर उसके बाद आप इसको तुरपाई कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए दोनों पट्टियाँ मैंने यहाँ पर अंदर को फोल्ड कर ली हैं। अब हमने इसको इस तरह से ओवरलैप करते हुए रखना है। ये देखिए एक पट्टी के ऊपर दूसरी पट्टी आनी चाहिए क्योंकि हम इसमें बटन लगेंगे बाद में। अब हम इसके ऊपर बैक का पार्ट रखेंगे। राइट साइड हमारी अंदर की तरफ को है और रॉन्ग साइड हमारी ऊपर की तरफ को है। अब हम इसके ऊपर तीरे की सिलाई लगाएंगे। देखिए इस तरह से बराबर रखेंगे इसको और यहाँ पर तीरे की सिलाई लगा लेंगे। मैं यहाँ पर तीरे पर दो दो सिलाइयाँ लगाऊंगी क्योंकि फिर हमारी सिलाइयाँ नहीं निकलती है इससे। अब दूसरी तरफ भी देखिए यहाँ सेम हम इसी तरह से सिलाई लगाएंगे। दो दो सिलाइयाँ मैं तीरे के ऊपर लगा रही हूँ। अब देखिए इस तरह से मैंने सिलाई लगा ली है। अब इसको हमने इस तरह से खोलना है और तीरे के ऊपर हमने टॉप स्टिच लगा लेना है। टॉप स्टिच देने से क्या होता है कि इसका लुक कुछ रेडीमेड की तरह आता है। ये देखिए टॉप स्टिच मैंने लगा लिया, तीरे पर सिलाई लगा ली। अब हमने स्लीव जोड़ने हैं इसके ऊपर, तो स्लीव हम पहले देखिए इस तरह से खोलेंगे। सबसे पहले तो सेंटर पर एक नॉच लगाएंगे। अब इनको इस तरह से खोलना है। अब सेंटर से हम अपने बाजू को जोड़ेंगे। देखिए बिल्कुल बीचों बीच में आपने इस तरह से रखना है इसको। राइट साइड हमारी अंदर की तरफ को रहेगी और रॉन्ग साइड हमारी बाहर की तरफ को रहेगी। सेंटर से पहले हमने एक तरफ को जोड़ना है और फिर सेंटर से ही हमने दूसरी तरफ को अपने स्लीव को जोड़ लेना है। अगर आपको प्लीज़ वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक जरूर की कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आप कुछ पूछना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो और वीडियो कैसी लग रही है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने बेबी के ऊपर बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, बेबी जो ड्रेसेस है उनके ऊपर, तो उस baby newborn baby dresses नाम से एक प्लेलिस्ट है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। तो वहाँ से जा कर के आप Newborn बेबी के लिए सारे कैप, बूटीज़, पजामा, मैंने बूटी वाला पजामा भी बताया है, वो आप सीख सकते हो वहाँ से जा कर के। तो आप इस तरह से देखिए लंगोट सब कुछ मैंने बताया है, वो आप सीख सकते हो। तो देखिए स्लीव मैंने दोनों स्लीव यहाँ पर अपनी जोड़ ली है। अब हम स्लीव की पहले मोरी जो मोरी पर सिलाई लगाएंगे, तो वो इस तरह से हम फोल्ड करेंगे अंदर की तरफ को और इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। दूसरी बाजू भी हमने इसी तरह से मोरी को फोल्ड कर लेना है, दूसरी बाजू की भी। तो देखिए दोनों मैंने यहाँ पर फोल्ड कर ली है। अब हमने इसको देखिए रॉन्ग साइड की तरफ को पलटना है और अब बाजू की मोरी से हम सिलाई देना स्टार्ट करेंगे और नीचे तक हम ये सिलाई लगा लेंगे।
यहाँ तक हम ये सिलाई लगा लेंगे और दूसरी साइड भी हम इसी तरह से सिलाई फिर लगाएंगे। ये बहुत ही आसान तरीका होता है, जो बेबी ड्रेसेस होती हैं उनको स्टिच करने का ये बहुत ही आसान तरीका होता है। और आप इस तरह से अगर आपको stitching नहीं भी आती है तभी आप बहुत आराम से इसको घर पर बना लोगे। और आपको बनानी भी चाहिए इस तरह की ड्रेसेस, क्योंकि इस तरह के कपड़ों में बच्चे बहुत ही रिलैक्स फील करते हैं। अब इस यहाँ पर भी मैं दो सिलाई लगा रही हूँ, डबल सिलाई यहाँ पर लगा रही हूँ। तो देखिए दोनों तरफ मैंने यहाँ पर सिलाइयाँ लगा ली है। अब हमने नीचे इस फोल्ड करना है। यहाँ पर देखिए इसको इस तरह से पलटेंगे, एक फोल्ड इस तरह से देंगे और अंदर की तरफ को मार्जिन को दबाते हुए यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। ये लगभग आधा इंच हमारा फोल्ड होगा अंदर की तरफ को और इसको पूरा हमने आगे तक इसी तरह से सिलाई लगा लेनी है। तो सिलाई हमारी यहाँ पर देखिए लग चुकी है। अब हमने अपने गले के ऊपर पट्टी लगानी है। तो इसके लिए हमने देखिए ओरेप पट्टी कट कर लेनी है। मैंने यहाँ पर ओरेप पट्टी कट कर ली है। इसकी जो चौड़ाई है वो लगभग टू इंचेस है। इसको हम देखिए इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसको राइट साइड की तरफ से यूं रखेंगे। थोड़ा सा बढ़ा के हमने इसको बाहर की तरफ को रखना है और इसके ऊपर हमने सिलाई लगा लेनी है। आधा इंच मार्जिन रखते हुए या क्वार्टर इंच मार्जिन रखते हुए आपने इसको सिलाई लगा लेनी है। ये रेप पट्टी आपने गले के साथ स्टिच कर लेनी है। ध्यान रखिए जो रेप पट्टी है वो आपकी थोड़ी सी बड़ी हुई आगे की तरफ होनी चाहिए। ये क्यों होनी चाहिए वो मैं आपको अभी आगे बताऊंगी। तो इसको हमने इसी तरह से आगे तक सिलाई लगा लेनी है। तो अब देखिए सिलाई हमारी यहाँ पर लग चुकी है। यहाँ पर भी हमने छोटे-छोटे नॉचेस लगा लेने हैं क्योंकि उससे हमें पलटने में फिर इजी रहता है। देखिए अब हमने देखिए धागे में यहाँ पर कट कर रही हूँ। अब देखिए इस तरह से हमने ऊपर की तरफ को मार्जिन को करना है और जो साइड को बढ़ा के रखा था उसको हमने इस तरह से फोल्ड करना है और अंदर की तरफ को दबा देना है। जो भी मार्जिन है हमारा इसे वो अंदर की तरफ को चला जाएगा और बहुत ही नीटली आपका ये फिर काम होगा। तो अब आपने इस तरह से इसको पूरी सिलाई लगा लेनी है। जो भी मार्जिन है उसको अंदर की तरफ को दबाना है और यहाँ पर सिलाई लगाते जाना है।
तो अब देखिए सिलाई हमारी लग चुकी है, ये देखिए। अब हमने इसके काज और बटन इसके ऊपर लगाने हैं। तो काज और बटन किस तरह से लगाएंगे देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। इस तरह से हमारे बटन रखने हैं। पहले आपको बटन जिस भी साइज़ का आप लेना चाहते हो उस साइज़ का आपने ले लेना है। चार बटन मेरे इसके ऊपर लगेंगे। तो अब हमने देखिए यहाँ पर ऊपर हमारे काज बनेंगे। इसको हमने इस तरह से पकड़ना है और यहाँ पर हमने इसको कट लगाना है। इस सीज़र से मेरे कट नहीं लगा तो मैं दूसरी बड़े वाली सीज़र यहाँ पर ले रही हूँ। अब देखिए इसको हमने छोटा सा कट पहले लगा के देखना है। ये मैं देख रही हूँ कितना मेरा कट लगा, अभी नहीं लगा था तो मैं इसको फिर से काटूंगी। थोड़ा सा हल्का सा कट आपने लगाना है इस तरह से। अब इसके अंदर आपको बटन इंसर्ट करके देख लेना है कि आपका बटन आ रहा है या नहीं। अगर आ रहा है तो फिर आपका ये का ये इतने ही छेद आपको करने हैं। नीचे हमारे देखिए बटन लगेंगे और ऊपर हमारे कांच होंगे। तो इसी तरह से आपने सारे बना लेने हैं। कांच आप बहुत ईजीली बना लोगे तो ये आप बना लीजिए। तो यहाँ पर देखिए कांच भी मैंने बना लिए हैं और बटन भी मैंने लगा लिए हैं। कुछ इस तरह से देखिए हमारी फिर ये शर्ट बनकर रेडी हो गई है। सो, आपको कैसी लगी प्लीज़ एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करना प्लीज़ बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।